हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं मटन करी। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारी मटन करी बनी है। उसके लिए जो इंग्रेडिएंट है वो इस प्रकार हैं। मैंने यहाँ पर टमाटर कट कर लिए हैं दो से तीन, जिसको हमने बारीक चौक कर लिया है। प्याज कट कर लिए हैं दो से तीन, जिसको भी हमने बारीक चौक कर लिया है। लहसुन को हमने छील लिया है। जीरा एक चम्मच, नमक स्वाद अकॉर्डिंग, गरम पत्ता, धनिया पाउडर तीन चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर तीन चम्मच। अब इन सारी चीज़ों को हमने रख लिया है और अभी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो मटन है, आज के मटन जो करी है बहुत ही टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि जो ये मैंने मटन करी बनाई है ये कैसे बनाई है। बहुत ही टेस्टी बनती है। सर्दियों के मौसम में मटन खाना बहुत अच्छा होता है और बहुत ही हेल्दी होता है और ज़्यादा हमें इसमें कोई तामझाम भी नहीं चाहिए। बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रहे हैं हम इस मटन करी को। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने एक किलो मटन ले लिया है। बहुत ताज़ा फ्रेश मटन है जिसको हमें अच्छा सा वॉश करना है। इसको हमें चार से पाँच बार इसको अच्छे तरीके से वॉश करेंगे। आप देख रहे हैं हम एक एक पीस को इस तरीके से अच्छे से धो रहे हैं। बिल्कुल मटन को इसी तरीके से धोना चाहिए। और अभी आप देख सकते हैं मटन का जो भी इसमें एक्स्ट्रा कोई भी चीज़ होती है, जो भी डस्ट वगैरह होती है, सबको हमें इस तरीके से निकाल देंगे। देखिए इस तरीके से सारे मटन को हमें निकाल देना है। और ये देखिए पूरा इसको अच्छा सा वॉश करेंगे हम चार से पाँच। तो अच्छा सा मटन वॉश हो चुका है। इधर हमने एक कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई के अंदर आज हम मटन को फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल देती हूँ ऑयल। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब इसमें ऑयल डालेंगे हम और ऑयल को हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं एक चम्मच मैंने डाल दिया है और एक चम्मच और डाल देते हैं। तो टोटल हमने यहाँ पर दो चम्मच ऑयल डाल दिए हैं। अब जो हमने मटन लिया था, जिसको हमने अच्छे से वॉश किया था, उसको हम इसमें गर्म होने के बाद में मटन को डाल देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। मैंने इसके अंदर मटन को डाल दिया है। आप देखते हैं मटन डालते वक्त इसमें धुआँ हो गया है, क्योंकि गर्म अच्छा गर्म किया हुआ तेल है। तो मटन को हमें इसमें अच्छा सा फ्राई करना है। आज ये एक नया तरीका है, इससे मटन हमारा जल्दी भी बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी होगा और इसमें समय भी कम लगेगा। दोनों काम एक साथ ही हो रहे हैं। इधर हमने मटन को फ्राई होने के लिए रख दिया है। इसको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और अभी आप देख सकते हैं मटन का थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लगेगा। इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे हल्दी, आधा टेबल स्पून के करीब है इसमें हम हल्दी और आधा टेबल स्पून के करीब इसमें हम नमक, दोनों चीज़ों को डाल देंगे। इससे इसका कलर भी बहुत सुंदर आएगा और नमक डालने से ये अच्छे से जल्दी सी गल जाएगा। तो अभी आप देखिए मैंने नमक भी डाल दिया है और इसको हम अच्छा सा मिक्स करेंगे और इसको हमें चलाते रहेंगे लगातार ताकि मटन नीचे नहीं चपे। और ये देखिए इसको इस तरीके से करते रहेंगे तो आप देख सकते हैं मटन का कलर भी थोड़ा चेंज होने लगा है। हल्का हल्का सा कलर का चेंज होना हमें मटन चाहिए, बस ज़्यादा नहीं करना है हमें चेंज इसका। इससे हमारा जो मटन है वो सॉफ्ट भी बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। भुने हुए मटन, फ्राई हुए मटन की जो सब्ज़ी बनती है वो बहुत ही टेस्टी बनती है और इसकी जो खुशबू है वो बाहर तक फैलेगी।
तो आप देख सकते हैं, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, एकदम बढ़िया तरीके का मटन बन चुका है। इधर हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैंने कुकर के अंदर वही चमचा ले लिया है और इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ एक चम्मच ऑयल डालेंगे क्योंकि दो चम्मच हमने ऑलरेडी डाल दिए हैं। टोटल हमारे तीन चम्मच हो चुके हैं। तो इसमें हम ऑयल को हमें अच्छा सा गर्म हो चुका है, अभी आप देख सकते हैं इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच जीरा। अब जीरे को भी अच्छा से चटकने देते हैं, इसमें डाल देते हैं गरम पत्ता। तो ये मैंने टुकड़े में तोड़ के डाला है, आप चाहें तो इसको साबुत भी डाल सकते हैं। आज मैं यहाँ पर खड़े मसाले का प्रयोग नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रहे हैं और झटपट बनने वाली रेसिपी हो जाएगी ये बिल्कुल। अभी हम इसमें प्याज फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये प्याज डाल दिए हैं। बिल्कुल अच्छे से हमें प्याज को फ्राई करना है, एकदम हल्का गोल्डन होने तक इसको फ्राई करेंगे। और इधर हमारा जो मटन है वो भी फ्राई हो रहा है, बीच बीच में उसको भी चलाते रहेंगे। इसीलिए अभी हम दोनों चीज़ें साथ में कर रहे हैं, इसका मतलब हमारी जो टाइम है वो भी बहुत कम लगेगा और जो सब्ज़ी है वो भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो जिनकी भी बिजी लाइफ हो तो वो इस तरीके से मटन को बनाएंगे तो उनकी मटन बहुत जल्दी बन जाएगी और बहुत ही जल्दी हमारी जो ये मटन की रेसिपी है बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज भी हमारे भुनकर रेडी हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे मसाले, एक एक करके हम सारे मसाले डालते जाएंगे। तो देखिए प्याज कितने प्यारे से भुन चुके हैं। सबसे पहले इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर, इससे सब्जी में कलर बहुत सुंदर आएगा। और इसी के साथ इसमें डाल देते हैं नमक स्वाद के अकॉर्डिंग। नमक का आप ध्यान रखिए क्योंकि हमने थोड़ा सा मटन को भूनते वक्त भी डाला था तो थोड़ा मटन में इसमें भी डाल दिया, इसलिए मटन का थोड़ा ध्यान रखिए। ये हमने लाल मिर्च पाउडर लिए तीन चम्मच के करीब। ये अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको कम तीखा पसंद है तो आप कम कर दीजिए, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा कर दीजिए। ये हमने टमाटर डाल दिए हैं। ये मैंने तीन टमाटर हैं जिसको मैंने चॉपर के अंदर चॉप कर लिया था। तो अभी आप देख सकते हैं सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब पानी डाल दिया है और इस मसाले को हम इस अच्छे से पकाएंगे। आप देख सकते हैं ग्रेवी का कलर देखिए कितना प्यारा आ चुका है, एकदम लाल रेड, एकदम बिल्कुल अच्छा सा हमारा कलर आया है। ये आपकी मिर्च पर डिपेंड करता है कि आपकी मिर्च कैसी है, उसका रंग कैसा है। तो हमारे वाली मिर्च का कलर बहुत सुंदर है और ये तीखी है खाने में, इसीलिए मैंने इसमें तीन चम्मच डाले हैं। तो आप अपनी मिर्च का कलर और उसकी तीखापन के हिसाब से आप इसमें मिर्च डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी शानदार बनी है, बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। अभी इसको पकने देते हैं, जब तक इसका ऑयल ऊपर ना जाए तब तक इसको हमें पकने देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। इसका ऑयल देख रहे हैं आप, बिल्कुल ऑयल रिलीज हो रहा है, इसका मतलब हमारी जो ग्रेवी है ये पककर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमने जो ये mutton curry बनाई है किस तरीके से बनाई है। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी भी हमारी तैयार हो चुकी है। इधर हमारे मटन को देख लेते हैं कि वो फ्राई हुआ कि नहीं। तो चलिए मटन के पास, तो मटन हमारा देख सकते हैं बिल्कुल अच्छा सा फ्राई हो चुका है। आप देख रहे हैं कितना प्यारा इसका कलर भी आ चुका है, एकदम बढ़िया, एकदम अच्छा सा भून कर रेडी हो चुका है। इसने पानी भी रिलीज़ कर दिया है, कितना काफ़ी सारा पानी हो चुका है, बल्कि हमने तो पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डाला था। तो अब इस मटन को हम उसी मसाले के अंदर डालते हैं जो हमने तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए ग्रेवी हमारी तैयार है। इसमें हम डाल देते हैं ये मटन, भुना हुआ मटन। तो बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है और आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये मेरा तरीका या रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को अपने दोस्तों में, रिलेटिव में शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए मटन हमने सारा इसमें डाल दिया है। अब इसको अच्छा सा मिक्स करेंगे और इसको हमें पकने के लिए छोड़ देंगे। इसमें हम लगाएंगे तीन से चार विसल। तो इसमें ज़्यादा हमें नहीं लगाना है, पानी वगैरह भी ज़्यादा नहीं डालना है। जो पानी इस भुने के साथ हमने जब मटन को भुना था, इसने जो पानी छोड़ा वही पानी इसमें डाल देंगे। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है हमें। तो अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं, बल्कि हमें इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए। बस इस मसाले के साथ इसको अच्छा सा कोट करेंगे और जो हमारे इसके साथ जो पानी थोड़ा बहुत रिलीज हुआ है उसी को हम इसमें डालेंगे और विसल लगाएंगे। और जो विसल भी है तो आपके इस मीट के ऊपर डिपेंड करता है मटन पर कि जी मटन को छोटे बकरे का है या बड़े बकरे का, तो उसी हिसाब से ज़्यादा विसल लगती है। छोटे में कम विसल लगाई जाती है और बड़े में ज़्यादा विसल लगाई जाती है। तो ये ज़्यादा बड़ा नहीं है तो इसमें हम चार से पाँच सीटी में हमारा सब्जी तैयार हो जाएगी। ये पानी जो हमारा आपको दिख रहा है, मैंने जो इसके साथ थोड़ा बहुत पानी था वही डाला है, ज़्यादा पानी हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे, बस इसी के साथ इसको पकाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ग्रेवी भी ज़्यादा हमारी पतली नहीं है, थिकनेस के साथ ही है। अब इसमें लगा लेते हैं विसल। तो कुकर का ढक्कन लगाते हैं और थोड़ा सा पानी इसमें और डाल देते हैं, बस ताकि ये अच्छा सा इसमें ग्रेवी में मिल जाए, ताकि बाद में हमें पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़े। बस यही ग्रेवी चाहिए हमें, ज़्यादा नहीं चाहिए। बस इसी के साथ जो हमारा थोड़ा बहुत मटन कच्चा है वो भी भुन जाएगा। और अब डाल लेते हैं धनिया। धनिया हमने सबसे लास्ट में डाला है, ये ग्रेवी को गाढ़ा बनाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है इससे सब्जी। तो ये देखिए ये डाल दिया और अच्छा सा इसको मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के चार से पाँच विसल आने तक पका लेते हैं इसको। ये देखिए हमने ये ढक्कन लगा दिया है और चार से पाँच विसल आने तक इसको हम पका लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं चार से पाँच विसल लग चुकी हैं। कुकर को वापस खोलते देखते हैं कि सब्जी हमारी कैसी बनी है। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना प्यारा आ चुका है, कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनी है। सब्जी की थिकनेस वगैरह सब कुछ एकदम परफेक्ट है, ऑयल वगैरह सब कुछ परफेक्ट है। कितना शानदार हमारा कलर भी कितना अच्छा आ चुका है। अब इसमें डाल देते हैं हम ये लहसुन का जो हमने पहले से ही पीस के दरदरा सा इसका पेस्ट बना लिया था।
इसको इसमें अच्छा सा मिक्स करेंगे और इसके बाद में इसे हम फिर से ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए और इसमें एक विसल और लगाते हैं लहसुन डालने के बाद में। लहसुन सबसे लास्ट में डाला जाता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अभी आप इसको देख सकते हैं, मैं ढक्कन लगा के फिर से इसको एक विसल लगाने के लिए छोड़ देती हूँ। तो अभी देख सकते हैं विसल हमारी लग चुकी है। अब मटन हम इसको दोबारा से आपको चेक करके दिखाते हैं कि मटन हमारा तैयार हुआ कि नहीं। अभी आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर है, कितनी अच्छी ग्रेवी आई है और एकदम बढ़िया हमारा मटन तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब गैस का फ्लेम करेंगे बंद और मटन को करेंगे सर्व अलग बर्तन के अंदर। तो देख सकते हैं कितना प्यारा कलर और कितना अच्छा हमारा मटन भी गलकर तैयार हो चुका है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं मटन को डाल रही हूँ अलग बर्तन में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा हमारा मटन बनकर तैयार हो चुका है, एकदम बढ़िया हमारी ग्रेवी है। तो मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।